नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केरल के कोझिकोड में फिलिस्तीन के समर्थन में रैली हुई। ये रैली गुरुवार 23 नवंबर को केरल प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने बुलाई थी। इसमें केरल के दो बड़े नेता के सी वेणुगोपाल और शशि थरूर शामिल हुए। रैली में प्रदेश कांग्रेस के कई नेता और कार्यकर्ता भी मौजूद थे। इसमें के सी वेणुगोपाल ने कहा कि आजादी के बाद कांग्रेस सरकार ने हमेशा इजराइल के हमले का विरोध किया। हमने हमेशा फिलिस्तीन के उनकी जमीन के संघर्ष का समर्थन किया, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी के सत्ता में आने के बाद सरकार ने अपना स्टैंड बदल लिया। इससे पहले भी केरल में सत्ताधारी CPM, Indian Union Muslim League और कई अन्य पार्टियां फिलिस्तीन के समर्थन में रैली बुला चुकी है। आईयूएमएल केरल में विपक्षी दल यूडीएफ की सहयोगी है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद वेणुगोपाल ने कहा कि कांग्रेस का फिलिस्तीन मुद्दे को लेकर एक ही स्टैंड रहा है। इसे महात्मा गांधी ने बनाया था, जवाहरलाल नेहरू ने अपनाया था और इसके बाद इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने दृढ़ता से इसे फॉलो किया। वेणुगोपाल के मुताबिक पश्चिम एशिया में चल रहे युद्ध को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र में विभिन्न देशों द्वारा एक प्रस्ताव लाया गया था। इसमें वोटिंग के दौरान भारत गैर मौजूद रहा। यह सही नहीं था। केंद्र सरकार के इस फैसले से देश की जनता का अपमान हुआ है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।